Hey guys, once again welcome back in our channel CHEM by M. So guys, Central University of Haryana ने PhD admission session 2021 to 2022 के लिए एप्लीकेशन फॉर्म रिलीज कर दिया है। आप इनके official website C U H dot A C dot in पर विजिट करके चेक कर सकते हैं। और पीएचडी में अगर आपको अप्लाई करना है तो इन्होंने phd admission के लिए एक अलग पोर्टल तैयार किया है, जो यहाँ पे आप देख सकते हैं P H D dot C U H dot A C dot in. ये ऑफिशियल पोर्टल phd admission के लिए एक्सक्लूसिव है। सो आप यहाँ पर विजिट करके अपना फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। फॉर्म अप्लाई करने से पहले आपको आ, कुछ इंस्ट्रक्शंस है वो पहले पढ़ लेना है और जो भी आपके मन में क्यूरी होगा उसे पहले क्लियर कर लेना है। सबसे पहले तो किसी भी फॉर्म को अप्लाई करने से पहले आपको सीट मैट्रिक्स चेक करना चाहिए कि कितना सीट्स आपके रिस्पेक्टिव डिपार्टमेंट में है जिसमें आप एडमिशन लेना चाहते हैं। सो यहाँ पे आप क्लिक करके सीट मैट्रिक्स चेक कर सकते हैं। अब मैं आपको शो करना चाहता हूँ कि सीट मैट्रिक्स क्या है Central University of Haryana में 2021 टू 2022 सेशन के लिए डिपार्टमेंट वाइज। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं डिफरेंट डिपार्टमेंट के रिगार्डिंग टोटल सीट्स दिए गए हैं। यहाँ पे देख सकते हैं टोटल 166 सीट्स है अक्रॉस द डिपार्टमेंट। सो एक सौ छियासठ सीट्स में इस बार एडमिशन हो रहे हैं अलग-अलग डिपार्टमेंट्स में। सो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं कैटेगरी वाइज यहाँ पे सीट्स दिए गए हैं phd admission के लिए। सो गाइज आप एक बार सीट मैट्रिक्स चेक कर लोगे, उसके बाद सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया चेक करना कि आप एलिजिबल हो या नहीं हो phd admission के लिए। सो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के लिए यहाँ पे जो लिंक दिया है इस पर क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करोगे तो ये कंप्लीट जो डिटेल में है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पे ओपन हो जाएगा। इसे आपको पढ़ लेना है, उसके बाद आपको अप्लाई करना है कि आप एलिजिबल हो या नहीं हो। सो गाइज ये है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। और जैसा कि ये है कि जो बंदे होते हैं जो फेलोशिप जिनके पास होता है तो उनके लिए एक चीज़ अच्छा है कि आ, उन्हें रिटन टेस्ट से एग्जेम्प्ट किया जाता है। मीन्स उसे रिटन टेस्ट देने का ज़रूरत नहीं होगा, उन्हें आ, उसी स्कोर पे, मतलब कि जैसे यूजीसी हो गया, C I S R, G R F हो गया, नेट हो गया, स्लेट हो गया या गेट का एग्जाम हो गया, जो क्वालिफाई है जो कैंडिडेट उन्हें एग्जाम देने का ज़रूरत नहीं होगा phd के लिए, उन्हें एग्जाम से एग्जेम्प्ट किया जाता है, उन्हें उस स्कोर के बेसिस पे ही इंटरव्यू के लिए शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा। सो ये एक, एक इंपॉर्टेंट बात है, आपको यहाँ पे एलिजिबिलिटी पूरा चेक कर लेना है। एक बार जब आप एलिजिबिलिटी चेक करोगे उसके बाद एडमिशन रूल है, इसे भी आपको चेक कर लेना है। यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे एडमिशन रूल देख सकते हैं कि admission Central University of Haryana में phd में कैसे दिया जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं डिटेल में यहाँ पे मेंशन है कि एडमिशन कैसे दिया जाएगा, आपका एज कितना होना चाहिए, रिलैक्सेशन आपके कैटेगरी, कैटेगरी के हिसाब से कितना रिलैक्सेशन मिलेगा, ये आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। यहाँ पे डिटेल्ड में पूरा चीज़ दिया हुआ है। अगर इसके रिगार्डिंग कोई कन्फ्यूजन है, कुछ क्यूरी है तो नीचे आप कमेंट कर सकते हैं, बेज-, बेझिझक कमेंट कीजिएगा। सो गाइज ये हो गई एडमिशन रोल के रिगार्डिंग बातें। अब है कि जनरल इंस्ट्रक्शंस है phd admission के रिगार्डिंग, तो इसको भी क्लिक करके आपको एक बार चेक कर लेना है। तो ये जनरल इंस्ट्रक्शन दिया गया है, ये भी डिटेल में पूरा पूरा चीज़ आपको पढ़ लेना है। उसके बाद मुझे उम्मीद है कि आप अगर सब चीज़ क्लियरली पढ़ लोगे तो आपके मन में कोई भी कन्फ्यूज़न नहीं होगा। और उसके बाद फ़ी स्ट्रक्चर है, तो फ़ी स्ट्रक्चर कितना है यहाँ पे क्लिक करके आप चेक कर सकते हैं कि फ़ी स्ट्रक्चर कितना देना होगा आपको डिपार्टमेंट वाइज। यहाँ पे देख सकते हैं कि यूजी कोर्सेज में, इंटीग्रेटेड कोर्सेज में, phd कोर्सेज में यहाँ पे देख सकते हैं। ये तो यूजी, पीजी और इंटीग्रेटेड कोर्स के लिए, यहाँ पे phd के लिए ये आ, आप देख सकते हैं इधर साइड में phd सेक्शन में आपको डिफरेंट प्रोग्राम के करस्पॉन्डिंग फ़ी दिया गया है कि फर्स्ट फर्स्ट ईयर का फ़ी कितना है। ये फर्स्ट ईयर का फ़ी है, फर्स्ट सेमेस्टर का फ़ी नहीं है, इसमें सिक्योरिटी मनी भी एडेड होगा। सो गाइज ये हो गई फ़ी के रिगार्डिंग बातें। अब है कि आपने सभी चीज़ पढ़ लिया तो उसके बाद ये है कि आपको फ़ी कितना देना होगा अप्लाई करने के लिए। सो गाइज अगर आप जनरल ई डब्ल्यू एस और ओ बी सी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको एक हज़ार रुपया नॉन रिफंडेबल फ़ी पे करना होगा अप्लाई करने के लिए। वही अगर आप S C, S T, P W D या वुमेन कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, मीन्स अगर आप गर्ल है तो आपको फ़ी नहीं देना पड़ेगा, आपको फ़ी जीरो देना है, मीन्स आपको फ़ी कोई नहीं देना है, सिर्फ फ़ी जनरल ई डब्ल्यू एस और ओबीसी कैटेगरी के स्टूडेंट को एक हज़ार रुपया नॉन रिफंडेबल फ़ी देना है। और गाइज आपका एंट्रेंस एग्जामिनेशन कब होगा phd admission के लिए, तो वो आपको यूनिवर्सिटी के साइट पे बता दिया जाएगा कि कब आपका एग्जाम लिया जाएगा। अगर आप, मैंने पहले ही बताया कि कुछ कोर्सेज या फेलोशिप का आपके पास सर्टिफिकेट है तो आपको एग्जाम देने का ज़रूरत नहीं होगा। सो गाइज ये हो गई बातें phd के रिगार्डिंग, इंस्ट्रक्शन के रिगार्डिंग बातें। अब है कि आपको अप्लाई कैसे करना है। सो गाइज मैं आपको आगे बताऊंगा कि आपको कैसे अप्लाई करना है phd के लिए, और इसका लास्ट डेट है क्या, ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ नवंबर। सो उनतीस नवंबर तक आपको हर हाल में, अ, phd में अगर एडमिशन चाहिए तो अप्लाई कर लेना है। सो गाइज एक बार आप इंस्ट्रक्शंस पढ़ लोगे तो उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट है कि आपको अप्लाई कैसे करना है। तो यहाँ पे जो click here to apply for PhD program आ रहा है, इस पर क्लिक करके आपको अप्लाई करना है। मैं आगे आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि आपको कैसे अप्लाई करना है। सो गाइज इस पर क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करते ही देखिएगा कि अप्लीकेशन फॉर्म का ये वेब पेज ओपन हो जाएगा। इसमें सबसे पहले आपको रजिस्टर करना है। रजिस्टर करने के बाद आपको लॉगिन कर लेना है। तो रजिस्टर करने के लिए आपको क्या यहाँ पे डिटेल्स कुछ मांगा जा रहा है, इसे फिल करना है। जैसे नेम यहाँ पे अपना डालना है, उसको नेम वही होना चाहिए जो सर्टिफिकेट में होना चाहिए। इसमें गलती मत कीजिएगा क्योंकि एक बार गलती हो गया तो फिर ये करेक्शन नहीं होगा। ये कॉमन मिस्टेक आप मत कीजिएगा। ये ईमेल, ईमेल बहुत इंपॉर्टेंट है, ये अपना पर्सनल ईमेल ही डालना, कभी भी साइबर कैफ़े वाले का ईमेल मत डालना, ये अपना पर्सनल ईमेल डालना क्योंकि जितना भी इन्फॉर्मेशन है इसी मेल के थ्रू ही कन्वे किया जाएगा। सो ये अपना पर्सनल ईमेल यहाँ पे डालना, अपना पर्सनल मोबाइल नंबर डालना, पासवर्ड एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड क्रिएट करना और उसके बाद सब्जेक्ट, आपको अपना सब्जेक्ट चूज, चूज करना है कि किस डिपार्टमेंट में आप phd में एडमिशन लेना चाहते हैं। यहाँ पे डिफरेंट सब्जेक्ट दिए गए हैं।
और उसके बाद कैप्चा फिल करना है और उसके बाद रजिस्टर कर लेना है। एक बार आप रजिस्टर पे क्लिक करोगे तो आपके ईमेल और मोबाइल नंबर पे एक कोड जाएगा। उस कोड को उस कोड को वेरीफाई करना है। एक बार आप वेरीफाई कर लोगे तो उसके बाद यहाँ पे आना है और उसके बाद जो ईमेल आईडी आपने रजिस्ट्रेशन में यूज किया था वहाँ पे ईमेल आईडी और पासवर्ड के मेंशन करके उसके बाद लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आप अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं। सो गाइज मैं अपना ये डिटेल्स फिल करता हूँ, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि लॉगिन करने के बाद आपको कैसे फॉर्म फिल करना है। और अगर कुछ भी डिपार्टमेंट स्पेसिफिक क्यूरीज आपको जानना है या कुछ भी डिपार्टमेंट से रिलेटेड आपको एचओडी से बात करना है, कुछ आपका पर्सनल क्यूरी हो सकता है, कुछ कन्फ्यूजन हो सकता है, तो वो अगर जानना है तो यहाँ पे लिस्ट ऑफ डीन एचओडी जो दिया गया है डिपार्टमेंट वाइज, इस पर क्लिक करके आप चेक कर सकते हैं। सो गाइज मैं फॉर्म फिल करता हूँ, उसके बाद मैं कंटिन्यू करता हूँ। एक बार आप अपना डिटेल्स डाल के लॉगिन कर लोगे तो सबसे पहले आपसे बेसिक इन्फॉर्मेशन फिल करने को बोला जाएगा। सबसे ऊपर आप देखोगे, देखोगे कि आपका एप्लीकेशन नंबर जनरेट हो चुका है। मैंने मैथमेटिक्स के लिए अप्लाई किया है तो यहाँ पे मैथमेटिक्स प्रीफिक्स में आ रहा है और आपने जो भी डिटेल्स रजिस्ट्रेशन के समय दिया होगा, मेल आईडी, आपका नेम, मोबाइल नंबर, ये यहाँ पे आ रहा होगा। आपको कुछ और एडिशनल इन्फॉर्मेशन फिल करना है, जैसे कि पर्सनल डिटेल हो गया, यहाँ पे आपको फिल करना पड़ेगा। उसके बाद आपको अपना एड्रेस फिल करना होगा। पर्सनल डिटेल में आपको date of birth, category, gender, आपसे आप किस स्टेट से बिलोंग करते हैं, आपका रिलीजन क्या है, आपका फादर्स नेम, फादर्स का मोबाइल नंबर, मदर्स नेम, ये मैरिटल स्टेटस, ये जनरल इन्फॉर्मेशन है, ये आपसे मांगा जाएगा, ये आपको फिल करना है। उसके बाद आपको सेव कर लेना है। ये बेसिक इन्फॉर्मेशन सेव करने के बाद सबसे इंपॉर्टेंट आता है academic qualification. So academic qualification वाले सेव करने के बाद आप एकेडमिक क्वालिफिकेशन वाले सेक्शन पे क्लिक करोगे तो आपसे मैट्रिकुलेशन, इंटरमीडिएट, ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन का डिटेल्स मांगा जाएगा। सो आपको सब्जेक्ट्स यहाँ पे फिल करना है और उसके बाद आपको कॉलेज फिल करना है, किस स्कूल कॉलेज से आपने पढ़ाई की है। उसके बाद आपको बोर्ड यूनिवर्सिटी फिल करना है कि किस बोर्ड यूनिवर्सिटी से आपने पढ़ाई की है। उसके बाद ईयर ऑफ पासिंग आपको फिल करना है, टोटल मार्क्स फिल करना है और मार्क्स ऑब्टेन फिल करना है और यहाँ पे परसेंटेज ऑफ मार्क्स फिल करना है। सब आपको अपने फिल करना हो, अपने आप फिल करना पड़ेगा। यहाँ पे परसेंटेज ऑफ मार्क्स कैलकुलेट नहीं होगा, आपको अपने आप कैलकुलेट करना है और यहाँ पे फिल करना है अप टू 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 डिजिट यहाँ पे फिल कर लेना है। उसके बाद फिल करने के बाद ये एक बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आपने इसमें से कोई भी एग्जाम जैसे U G C, C S I R, J R F, NET, SLET, GATE, कोई भी एग्जाम क्वालिफाई किया है तो यहाँ पे आपको यस करना है। यस कीजिएगा तो आपको उस एग्जाम का डिटेल मांगा जाएगा, वो डिटेल आपको देना है। उसके बाद सेव कर लेना है। अगर आपने इसमें से कोई भी एग्जाम अगर नहीं दिया है तो आपको यहाँ पे नो करना है। नो करने का मतलब ये है कि ये Central University of Haryana की तरफ से कोई भी रिटन टेस्ट होगा तो उसके लिए आपको अपीयर होना है। अगर आपने इसमें से कोई भी एग्जाम दिया है तो आपको टेस्ट में अपीयर होने का कोई ज़रूरत नहीं है, आपको डायरेक्ट इंटरव्यू के लिए कॉल किया जाएगा इस एग्जामिनेशन के बेसिस पे। सो इसके बाद आप सेव कर लोगे तो उसके बाद आपसे डिक्लेरेशन मांगा जाएगा। डिक्लेरेशन में ये पॉइंट्स है, इसको पढ़ना है। उसके बाद एक्सेप्ट वाले बॉक्स में टिक करना है, उसके बाद सेव कर लेना है। सेव करने के बाद आप देखोगे कि अपलोड वाले सेक्शन में आपसे आपका सर्टिफिकेट्स और फोटोग्राफ सिग्नेचर्स अपलोड करने को बोला जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं फोटोग्राफ, यहाँ पे नीचे जो मैक्सिमम साइज है इसे ख्याल रखते हुए आपको उसी अनुसार आपको फोटोग्राफ, सिग्नेचर, मैट्रिकुलेशन का सर्टिफिकेट, इंटरमीडिएट का सर्टिफिकेट, ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट आप अपलोड कर सकते हैं। सो गाइज यहाँ पे अपलोड वाले सेक्शन पे क्लिक करके आपको अपलोड कर लेना है, उसके बाद सेव कर लेना है। सेव करने के बाद प्रीव्यू में आपने जितना फॉर्म शुरू से लेके अंत तक जो जो डिटेल दिया है, उसका फ़ोटो दिया है, सबको आपको चेक कर लेना है एक बार, क्योंकि पेमेंट करने से पहले आपको चेक कर लेना है, कोई भी गलत इन्फॉर्मेशन है तो उसको एडिट कर लेना है, क्योंकि एक बार आपने जब पेमेंट कर दिया उसके बाद कोई भी इन्फॉर्मेशन एडिट नहीं होगा। सो आपको केयरफुली चेक करना है और अगर कुछ गलती है तो एडिट कर लेना है। सो गाइज ये है phd admission की रिगार्डिंग बातें। मैंने स्टेप बाय स्टेप बता दिया कि आपको कैसे फॉर्म फिल करना है। अगर इस इसके बाद भी आपके मन में कोई भी कंफ्यूजन, कोई डाउट है, कोई क्यूरी है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, मैं रिप्लाई दूंगा। सो गाइज उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और आपसे रिक्वेस्ट है कि जिन जिन स्टूडेंट्स को phd में अप्लाई करना है उन स्टूडेंट के साथ ये वीडियो शेयर कीजिए, व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कीजिए, टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कीजिए, ताकि मैक्सिमम बच्चे को फ़ायदा मिल सके। और आ, अगर आपने अभी तक CHEM by M channel subscribe नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि cucet के रिगार्डिंग कोई भी इन्फॉर्मेशन इस चैनल पर अगर आपको चाहिए तो आते रहेगा डिफरेंट सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ के रिगार्डिंग। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ दूसरे सेंट्रल यूनिवर्सिटी के इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।